तो यहाँ पे Xiaomi HyperOS के new updates with latest security patch 3 devices के लिए यहाँ पे rollout कर दिये गई हैं यहाँ पे मैं आपको show कर देता हूँ आप इनको कैसे flash कर सकते हैं तो यहाँ पे आपको पता है Poco F4 के लिए यहाँ पे Xiaomi ने already HyperOS के stable updates को rolling out करना start कर दिया था multiple Xiaomi smartphones में so अब यहाँ पे Xiaomi ने F4 के लिए India Reason के लिए 1.0.1.0 India stable update normal users के लिए rollout कर दिया है 5.3 GB के size में और इसके regarding मैं separate video create कर चुका हूँ कि अगर यह update आपको अभी तक आपके Poco F4 में देखने के लिए नहीं मिला तो आप इसको rename take 2.0 से या आप कैसे भी flash कर सकते हैं choose update package से भी तो जाकर कर चक आउट कर लिए वीडियो का लिंक आपको इस वाली वीडियो के description में देखने के लिए मिल जाएगा और इसी के साथ अगला smart phone है यहाँ पर मी 11 Ultra इंडिया में भी 150.250 इंडिया श्टेबल अपडेट बेटा टेश्टरस से नॉमल के लिए रोल आउट कर दिया है और अब यहाँ पर यहाँ पर यूरोप श्टेबल अपडेट बेटा टेश्टरस के लिए 150.150 UKEUXM के बिल्ड में रिलीस कर दिया गया है औ यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर चाइना रिजन के लिए शौमी ने एक और नियू अपडेट जो कि सेकंड हाइपर वसका है 150.250 ULO CNXM के बिल्ड में और इस अपडेट का साइज में आपको शोग कर देता हूँ इसका साइज आपको 155MB 150.150 से आपको देखने के लिए मिल जाता है तो यहाँ पर शौमी इस वाले स्मार्टफोन के लिए भी बहुत यादा स्ट्रिक्ट हूची ने एक मैने के अंदर अंदर एक और नियू अपडेट इस वाले स्मार्टफोन के लिए रिलीज कर दिया है और ये stable update हमें my security patch के साथ देखने के लिए मिल चाता है जो कि एक latest security patch है तो क्या आपको ये update देखने के लिए मिल चुका है और यहाँ पे India reason के लिए यहाँ पे शौंबी बहुत जल्द एक new update rolling out करने वाली है जब भी release किया जाएगा इसके recording video create कर दूँगा सिंप्ली चैनल को subscribe कर लिजे और join कर लिजे टेलिगाम चैनल